हेलो फ्रेंड्स, मैं गौरव सुरकार और गौरव गोल्डन रूफटॉप चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। और ये वीडियो में हम पॉलिनेशन के बारे में पूरा डिटेल्स देखेंगे। चलो आज हम पॉलिनेशन के बारे में जानेंगे। तो what is mean by pollination? The transfer of pollen grain from the anther to the stigma of flower. Diagram में आपको जो पीले कलर के पोलन ग्रेन दिख रहे हैं, इसे हम मराठी में या हिंदी में परागण कहते हैं। तो ये परागण एंथर से स्टिग्मा टू द फ्लावर जाते हैं with the help of pollinators. तो यहाँ पे पॉलिनेशन का प्रोसेस कैरिड आउट होता है और इससे हमारे बगीचे में फूल या फल आना स्टार्ट होते लगते हैं। तो अभी देखिए, पोलन ग्रेन्स आर इमोबाइल, यानी ये एक जगह से दूसरे जगह अपने आप नहीं जा सकते। They cannot reach to the stigma by themselves, so it require the external agent. It can be wind, water, animal, gravity और ग्रोथ टू द कॉन्टैक्ट. छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, इनको इनके पैर को लग के ये एक, एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर तक या सेम फ्लावर में क्रॉस पॉलिनेशन या सिंगल पॉलिनेशन में ये ट्रैवल करते हैं और यही से फल आना स्टार्ट हो जाते हैं। With the help of diagram I am show you. देखिए यहाँ पे pollinator visited flower to collect the nectar. यहाँ पे एक जो बीज है, बीज के पैर को लग के एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर तक जा रहा है और वहाँ पर पॉलिनेशन की प्रोसेस कैरिड आउट हो रही है। Pollination move to the another flower and pollination is transfer to the stigma. अभी ये तो पूरा थेरेटिकल नॉलेज हो गया, अभी हम प्रैक्टिकल देखेंगे कि लाइव ये प्रोसेस कैसा होता है। मैंने आज ही शूट किया है। देखिए मुझे सुबह सुबह ये पॉलिनेटर एक Plant पे दिखे तो मैंने वीडियो शूट कर लिया। देखिए ऐसा वीडियो शूट करना काफ़ी टिपिकल टास्क होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम जब वीडियो बनाते हैं तब हमें पॉलिनेटर दिखना चाहिए, उसका पॉलिनेशन होना चाहिए, तभी हम ऐसा वीडियो बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक इंसेक्ट दिख रहा होगा आपको, हम इसे मराठी में भूंगा कहते हैं। देखिए ये फ्लावर पे बैठा है और पॉलिनेट कर रहा है पोलन ग्रेन्स को। अगर इसके पैरों को कुछ पोलन ग्रेन लगे होंगे तो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर तक जा रहा है। और जो ये जो ये जो कीड़ा है इसके ऊपर जो पीला रंग दिख रहा है ये डेंजर की निशानी है। कीड़े, इसका मतलब है कि मेरे से दूर रहो, मैं तुमको हानि पहुंचाऊंगा। ये देखिए कितने सारे यहाँ पे हनी बीज भी आ गए हैं। देखिए देखिए इनका पॉलिनेशन चल रहा है यहाँ पे, इनका भी पीला कर रहा है और ये भी कहते हैं कि मैं बहुत ही डेंजर हूँ, मुझे छेड़ोगे तो मैं तुमको काट दूंगा। देखिए यहाँ पे भी पॉलिनेशन की प्रोसेस डन हो रही है और एक स्टिग्मा एंथर ट्रांसफ़र हो रहा है फ्लावर में। देखिए ऐसा वीडियो शूट करना बहुत ही टिपिकल होता है। कैसे होता है आप देख रहे होंगे। देखिए यहाँ पे भी पॉलिनेशन हो रहा है, बहुत सारी हनी बीज यहाँ पे सुबह सुबह आई थी और ये हार्डली सुबह के समय में ही होता है। देखिए पूरी हनी बीज यहाँ पे बैठी है, जहाँ पे भी मूवमेंट दिख रही है पूरी हनी बीज ही है। ये शूट मैंने अपने आईफोन से बहुत ही नज़दीक से लिया है, इसलिए पूरा जूम इसमें आ गया है और क्लियर भी आपको ये पॉलिनेटर यहाँ पे दिख रहे हैं। ये इमेज को मैं पीक ऑफ द डे ही कहता हूँ।
और ऐसी रोचक जानकारी के लिए आप हमें लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। To get more information and notification please press the bell icon. Thank you.